कवच 20 दिन के पस्चात मल्टिप्लाई होने के बाद ये इस प्रकार इसमें लेयर दिखाई दे रहे हैं आप देख रहे हैं इसके लेयर में प्रोटीन हार्मोन भरपूर मात्रा होती है जो पौधे के लिए संपुन पोसन अहर उपलब्द कराता है साथ ही इसमें बेसिलस एजाइट बैक्टिरिया एट किया गया है जो पौधे की केटो से सुरक्षा रखने में सायक होता है यह हमने मुलेसिस से मल्टिप्लाई किया है इसका जो कलर है कुछ आपको रेडिस दिखाई दे रहा होगा इसमें लाली पन दिखाई दे रहा है बट आप गूर्ट से करेंगे तो उसका जो कलर होगा वो अलग आएगा यह मल्टिप्लाई होकर के पूरी तरह से रेडि हो चुका है इसके बाद में इसे हम अपनी वसल पर खास करके इस्टेम बोरर की समस्या से हम ज़्यादा जूच रहे हैं इस्टेम बोरर के अटेक को रोकने के लिए हम इसका इस्तमाल करेंगे यह 200 लिटर पानी में मल्टिप्लाई किया गया है तो 200 लिटर पानी के लिए 10 लिटर चुने का पानी इस्तमाल करना होगा इसके लिए हम 2 केजी डल्ला चुना को 10 लिटर पानी में डाल करके दूसरे दिन उसके पानी को इसमें मिक्स कर डारेक्ट इस्प्रे लगाना है इसमें और किसे भी प्रकार से पानी मिलानी किया हो सकता नहीं है जै गव माता, जै धर्ती माता, जै किसान, जै चछतिस गड़